Hi everyone, welcome to ziva with mom com channel. मैं कीर्ति मिश्रा। आज हम आपसे बात करेंगे कि ऐसे कौन से लक्षण हैं जो क्विकली बिल्कुल एक मिनट में देख के आप बता सकते हो कि गर्भ में किसी के लड़की है या लड़का। मैं या मेरा चैनल किसी भी प्रकार से हम भ्रूण हत्या या लड़कियों के विरोध में नहीं हैं, लेकिन ये एक महिला की जिज्ञासा होती है कि जब उसके गर्भ में बच्चा आता है तो उसे जिज्ञासा होती है कि वो जाने कि उसके गर्भ में लड़का है या लड़की। हम किसी भी प्रकार से विरोध नहीं कर रहे, ये करना सही भी नहीं है और ये लीगल भी नहीं है हमारे इंडिया में। आपसे बात करते हैं ऐसे कौन से लक्षण हैं जिनसे हम तुरंत पता कर सकते हैं कि गर्भ में लड़का है या लड़की। चलिए हम समय नहीं गंवाते और आगे चर्चा करते हैं। हमारे यहाँ पे पुराने ज़माने से ही देखो, जैसे पुरानी धाई माँ वगैरह होती थी या पुराने ज़माने में पहले तो डॉक्टर्स होते नहीं थे, वो धाई माँ जो होती थी या दाई माँ होती थी वो लोग देख के अनुमान लगा लेती थी घर में लड़का है या लड़की। से कौन से 10-15 लक्षण जो भी हमारे लक्षण होते हैं वो हम आपको आज बताते हैं इस वीडियो के माध्यम से। पहले की धाई माँ जो होती थी वो लोग शरीर देख के जान जाती थी या खाने की क्रेविंग देख के जान जाती थी कि महिला खट्टा खा रही है या मीठा खा रही है, उसका शरीर का आकार कैसा हो रहा है, लंबाई शेप में जा रहा है या उसकी स्किन कैसे हो रही है, ये सब देख के धाई माँ लोग अनुमान लगा लेती थी कि लड़का होगा या लड़की। और ये बिल्कुल हंड्रेड परसेंट लगभग लगभग सही होता था, 99% मान लीजिए लगभग सही होता था कि ये बिल्कुल अनुमान जो धाई माँ वगैरह लगाती थी ये बिल्कुल से सही होता था। तो इसी अनुमान को आज हम लोग भी जानते हैं कि ये ऐसे कौन-कौन से अनुमान थे जिसको हम बिल्कुल से सही मान सकते हैं। जिसमें से आ, सबसे पहला अनुमान होता है उल्टी का कम होना। उल्टी का कम होना अगर pregnancy है और वॉमिटिंग हो रही है या ऐसा लगता है कि नहीं वॉमिटिंग हो जाएगी लेकिन वॉमिटिंग होती नहीं है तो गर्भ में लड़की होती है। वहीं इसके अपोजिट होता है अगर उल्टी ज़्यादा हो रही है, उल्टी का मन हो रहा है, साथ में उल्टी हो जा रही है तो हमारे गर्भ में लड़का होगा। नेक्स्ट है आ, कील मुहासों का ज़्यादा निकलना। जब गर्भ में दो से तीन महीने हो जाते हैं बच्चे को तो जो स्किन होती है तो स्किन ग्लो करती है अगर, या बहुत ज़्यादा चमकने लगती है हमारी स्किन, कोई प्रॉब्लम्स नहीं होती तो हमारे गर्भ में लड़की होती है। वहीं पे इसका अपोजिट होता है अगर हमारे फेस में एक्ने निकल आते हैं, पिंपल्स निकल आते हैं, किसी भी प्रकार से हमारा चेहरा डल हो जाता है, हमारी स्किन डार्क सी होने लगती है तो हमारे गर्भ में लड़का होता है। नेक्स्ट है पेट का आकार। पेट का आकार अगर हमारा जैसे हमारा जो पेट होता है ना वैसे एक शेप ऐसा होता है और एक शेप ऐसा होता है, तो जब ऐसा फैला हुआ पूरे पेट में जैसा घड़ा फैला हुआ होता है ना, तो ऐसा राउंड सा फैला हुआ होता है, अगर राउंड सा ऐसा फैला हुआ है तो आपके गर्भ में लड़की होती है। वहीं पे अगर ऊपर का भाग थोड़ी ज़्यादा दिखता है और ऐसा ओवल शेप में अगर पेट हो रहा है आपका, जैसा अंडे का शेप होता है ना वैसा शेप, तो ये ऐसा जाता है, ऐसा ऐसा शेप होगा। अगर अगर ऐसा शेप हो रहा है तो आपके गर्भ में लड़का होता है।
लड़की जो लोअर एब्डोमेन होता है उस पार्ट में लड़की ज़्यादा दिखती है, यानी कि वो वाला पेट ज़्यादा भारी आपका समझ में आता है तब लड़की दिखती है। और अगर नाभि के ऊपर वाला भाग जो होता है वो अगर आपको ज़्यादा वेटेड समझ में आता है या ज़्यादा सामने निकला हुआ समझ में आता है तो लड़का होता है हमारे गर्भ में। नेक्स्ट होता है स्तन के आकार में परिवर्तन होना। जब हमारे गर्भ में लड़का होता है तो जो हमारा राइट स्तन होता है उसके आकार में शेप में वो शेप में बड़ा हो जाता है। और वहीं पे अगर लड़की होती है हमारे गर्भ में तो हमारे स्तनों के आकार में ज़्यादा कोई फ़र्क समझ में नहीं आता है। नेक्स्ट है इस, जो हमारे निप्पल्स होते हैं, स्तन के निप्पल्स होते हैं जो बेबी को हम फीड कराते हैं, वो निप्पल्स के जो सराउंडिंग का एरिया होता है वो एरिया डार्क हो जाता है, काला सा होने लगता है। अगर वो एरिया डार्क हो रहा है तो आपके गर्भ में लड़का है, अगर वो एरिया लाइट है या डार्क नहीं है या आपकी स्किन का जैसा भी टेक्सचर है उससे नॉर्मल है जैसा आपका है हमेशा रहा है, तो फिर गर्भ में लड़की है। स्किन में कोई परिवर्तन नहीं हो रहा अगर वहाँ पे तो फिर लड़की है आपके गर्भ में। कि स्किन ड्राई हो रही है और आपके स्किन ठंडी हो रही है तो आपके गर्भ में लड़का है। वहीं पे स्किन बिल्कुल स्मूथ है, चिकनी है, ग्लो कर रही है तो आपके गर्भ में लड़की होती है। नेक्स्ट होता है खाने की क्रेविंग। अगर आपको हल्का खट्टा खाने का मन हो रहा है, यानी तीखा चटपटा सा खाने का मन हो रहा है या नमकीन खाने का मन हो रहा है, मीठा खाने का मन हो रहा है, तो आपके घर में लड़की होगी। वहीं पे आ, आपका अगर बहुत ज़्यादा खट्टा खाने का मन हो रहा है, जैसे कि कैथ खाना, आंवला खाना, इमली खाना, इस तरह का अगर खट्टा खाने का मन होता है या आप खट्टा खाते हैं तो आपके घर में लड़का है। आप लेफ़्ट करवट ज़्यादा सोते हैं तो आपके घर में लड़का है। वहीं पे अगर आप राइट करवट ज़्यादा सोते हैं, राइट डायरेक्शन में सोते हैं तो आपके घर में लड़की हो सकती है। मूड का ज़्यादा स्विंग होना, लड़कियां रहती हैं तो नॉर्मल हमारा मूड रहता है, हमें हमारे मूड में ज़्यादा चेंजेस ऐसे समझ में नहीं आते हैं, बहुत ज़्यादा हमें डिप्रेशन टाइप का भी नहीं होता। लेकिन अगर लड़कियां हमारे घर, लड़के सॉरी लड़के अगर हमारे घर में होते हैं तो हमारा मूड बहुत ज़्यादा स्विंग होता है, बहुत ज़्यादा चेंजेस होता है। यानी दो मिनट में अभी ऐसा कुछ है नॉर्मल रह रहे हैं, दो मिनट बाद पता चले हम गुस्सा हो जाते हैं किसी बात पे, दो मिनट बाद फिर से नॉर्मल हो जाते हैं, फिर हम हंसने लगते हैं। तो ये जो मूड स्विंग होता है ना, बार बार मूड का बदलना, इस ये लड़के जब गर्भ में होते हैं तो ये मूड स्विंग ज़्यादा होता है। नेक्स्ट होता है यूरिन का कलर। अगर आपका डार्क येलो कलर का यूरिन हो रहा है, हालांकि दवाइयाँ चलती हैं, बहुत सारे मेडिसिन्स होती हैं तो ये कलर यूरिन का डार्क हो जाता है, लेकिन फिर भी अगर आप फर्स्ट ट्राइमेस्टर में दवाइयाँ नहीं ले रहे हैं और अगर आपका यूरिन का कलर डार्क येलो हो रहा है, ज़्यादा गाढ़ा कलर का हो रहा है, गाढ़े पीलेपन का लिए हुए है, तो आपके गर्भ में लड़का होता है। वहीं पे अगर आपका यूरिन लाइट कलर में होता है या नॉर्मल होता है तो आपके गर्भ में लड़की होती है। ये सारे सिम्टम्स होते हैं जिससे कि हम जान सकते हैं लड़का है या लड़की। मेरे द्वारा दी गई जानकारियाँ आप लोगों को अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। शेयर ज़रूर करें जिससे दूसरी बहनें भी हमारी जान सकें कि कैसे आ, सारे ट्राइमेस्टर में या कैसे आ, आपके सिम्टम्स होते हैं जिससे है कि हम जान सकते हैं कि गर्भ में लड़का है या लड़की।
Thanks for watching ziva with mom com channel.